नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो हम जानेंगे जो हमारा एयर कंडीशन होता है, यानी हमारे AC को हम घर पे ही कैसे उसका सर्विस कर सकते हैं, बिना टेक्नीशियन को बुलाए हम घर पे ही AC का सर्विसिंग करते हैं, वो भी पाँच या दस मिनट में। तो ये वीडियो आपको काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखना मत भूलिए। जितने भी मैं स्टेप है सर्विसिंग के वो आपको मैं स्टेप बाय स्टेप बताता रहूँगा। तो दोस्तों मेरा नाम है परेश और Electrical Trainer चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले हमें AC की साफ़ सफाई कर देनी है, तो हम इसको बाहर से पहले साफ़ कर देंगे ठीक तरह से। इसके बाद उसके जो फ्रेम है उसको हम प्रेस करके उसको इस तरह से खोलना है। देखिए इस तरह से उसको खोलना है। तो यहाँ पे आप देखिए इसके फिल्टर लगे, तो इसको धीरे से उसका जो लॉक होगा वहाँ से निकाल के उसको फिल्टर को हमें निकालना है। तो ये आप देख सकते हो ये फिल्टर में काफ़ी धूल मिट्टी जमी है। ये हमारा फिल्टर है, इस तरह का आपका फिल्टर आएगा AC का। तो इसके अंदर भी डस्ट जमा हुआ है। तो उसके बाद दूसरा जो फिल्टर है उसको भी हम धीरे से लॉक से लॉक को अनलॉक करके निकालेंगे। तो ये हमारे दोनों फिल्टर आ गए जो इसके अंदर देख सकते हैं आप, धूल मिट्टी लगी है। तो इसको हमको क्लीनिंग करना रहता है। तो कैसे क्लीनिंग करना है वो मैं आपको बाद में बताता हूँ। पहले इसके बाद आपको ये देख सकते हैं ये पूरे उसकी जो फ्रेम उसको पहले आप ठीक तरह से साफ़ सफाई कर दीजिए। जो अंदर की आप देख सकते हो जहाँ से हमने फ़िल्टर निकाला वहाँ पे भी इस डस्ट काफ़ी लगा होगा, मगर वो हम अभी नहीं निकाल सकते क्योंकि उसके लिए हमें AC को चालू करके ही हम उसको कर सकते हैं। देखिए अभी मैं यहाँ से ये कर रहे हैं, तो अगर यहाँ से करेंगे फिर भी वो डस्ट निकलेगी नहीं। तो अभी हम क्या करेंगे, उसके जो ऊपर की जो फ्रेम है उसको पूरा जो जहाँ पे भी डूब मिट्टी वो सब लगा है उसको हम साफ़ सफाई करना है। तो ये अभी फटाफट से हम इसको जितना भी पोर्शन बाहर से साफ़ करना वो पहले हम साफ़ सफाई कर देते हैं। इसके बाद जो अंदर, जैसे मैंने आपको बताया कि अंदर का जो ये है उसको साफ़ सफाई करने के लिए हमें AC को चालू करना रहेगा, तभी अंदर का हम जो भी है उसको साफ़ सफाई कर सकते हैं। तो उसको साफ़ करने से पहले हम यहाँ पे जो इसकी ये है उसको निकालेंगे, फ्रेम को नीचे वाली भी उसको पहले साफ़ कर देंगे ठीक तरह से। तो ये फ्रेम हमने निकाल दिया, उसको प्रेस करके निकालना है जैसे आपने वीडियो में देखा। तो उसको ठीक तरह से हम साफ़ सफाई करनी है। इसके बाद उसके अंदर जो आप देखें जब फ्रेम यहाँ से निकाला वहाँ से भी इसको साफ़ करना है, यानी पूरा क्लीनिंग ही करना है। यानी ये जो हम AC का अभी सर्विसिंग कर रहे हैं वो नॉर्मल टाइप का है ना, बेसिक जो होता है सर्विस वो कर रहे हैं, पूरा क्लीनिंग का कर रहे हैं, यानी डस्ट जितने भी लगी है वो हमारी निकल क्लीनिंग करनी है उसके लिए। तो ये अंदर से इस तरह से आपको कॉटन का कपड़ा यूज़ करके कोई भी इस तरह से पूरा उसको अंदर से भी हाथ डाल के पूरा क्लीनिंग कर देना है ठीक तरह से। तो ये देख सकते हैं पूरे कोने में जहाँ भी धूल मिट्टी लगी है उसको आप क्लीनिंग कीजिए ठीक तरह से। तो ये यहाँ से इस तरह से क्लीनिंग होने के बाद ये आप देख सकते हैं इसको फ्रेम को इस तरह से हमें लगाना है, तो इसको प्रेस करके लगाना रहता है। तो यहाँ से इसको इस तरह से डालेंगे और थोड़ा सा हल्का सा उसको प्रेस करके अंदर फिट कर देंगे और जो लॉक लगा उसको इस, हाँ, इस तरह से इसको लॉक भी लगा देंगे, तो ये इस तरह से लग जाएगा, ठीक है। तो अभी हमें क्या, जैसे मैंने आपको बताया कि ये अंदर का जो पोर्शन है वो ऐसे ही नहीं निकलेगा। देखिए ये हाथ से हम कर रहे हैं तो ये धूल मिट्टी अभी निकल नहीं रहा है, ये देखिए इस तरह से। तो इसके लिए हमें AC को चालू करना पड़ेगा और AC जब चालू होगा तभी इसके अंदर से धूल मिट्टी जो भी लगी वो निकलेगी। तो इसके लिए हम पहले AC की चालू करेंगे, ठीक है। तो ये देख सकते हैं अभी भी अंदर से धूल मिट्टी इतना निकल नहीं रहा।
तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। तो अभी हम AC को चालू करेंगे। अभी हमारा AC चालू हो गया। अभी हम देखिए यहाँ पे हवा भी आ रही है, यानी हमारे चालू AC. अभी इसके अंदर जो भी डस्ट जमा है उसको हम निकालेंगे। तो ये देखिए ब्रश का आप यूज़ कर सकते हैं। ब्रश से इस तरह से आपको जितने भी डस्ट या धूल मिट्टी लगी हुई अंदर AC के ये पोर्शन में, वहाँ से आपको इस तरह से निकाल के इस तरह से निकालना है। ये देखिए ये ब्रश का हम हेल्प से इसका जितनी भी धूल मिट्टी लगे अभी निकल रही है। पहले क्यों नहीं निकल रही थी? जो मैंने बोला था आपको AC चालू नहीं था। AC चालू करके इस तरह से आपको उसकी जितनी भी धूल मिट्टी लगी है डस्ट पार्टिकल उसको निकालना है। तो इस तरह से पूरा आपका AC का ये इस तरह से इसको क्लीनिंग करना है, ठीक है। तो ये पोर्शन आप देख सकते हैं, ये ब्रश का यूज़ करके पूरा आपको साफ करना है, ऐसा नहीं कि फटाफट कर देना। पूरा जितना भी आपको लगा ठीक तरह से ध्यान से आपको ब्रश का यूज़ करके जितनी भी धूल मिट्टी लगी है उसको आपको साफ सफाई करना है। ये हो जाने के बाद ये आप देख सकते हैं ये हमने पूरा किया है। तो अभी ये हो जाने के बाद आपका जो फिल्टर है उसको कैसे साफ़ करना है, जब से मैंने आपको बताया, तो सिंपल उसको पहले पानी डाल के ठीक तरह से अपने हाथ से उसको साफ़ कर देना है ठीक तरह से। इसके बाद इस पर भी आप ब्रश का यूज़ करके पूरा उसके अंदर जो भी डस्ट पार्टिकल लगा हुआ उसको आप साफ़ सफाई कर सकते हैं। ये वीडियो में आप देख सकते हैं अभी हम इस तरह से नॉर्मल पानी डाल के इसको साफ़ सफाई कर रहे हैं। इसके बाद आप ये हाथ से ही साफ पहले साफ़ कर दीजिए, उसके बाद आप ब्रश का यूज़ कीजिए जिससे कि जितना भी डस्ट डस्ट पार्टिकल लगेगा अंदर वो पूरा क्लीनिंग हो जाएगा। तो आप ब्रश से भी इस तरह से उसको क्लीनिंग कर सकते हैं। ये वीडियो में आप देख सकते हैं इस तरह से इसका क्लीनिंग हो रहा है। ये क्लीनिंग हो जाने के बाद जो हमारी ये मोस्टली 90% जितनी प्रोसेस ख़त्म हो चुकी है बस। और इसके बाद ये जो हमारा फिल्टर है उसको इस तरह धीरे से अंदर डाल के अंदर लॉक कर देना इस तरह से। उसी तरह दूसरा फिल्टर भी हम डालेंगे और इसको अंदर इस तरह से डाल के लॉक कर देंगे। तो ये हमारा पूरा AC का सर्विसिंग हो चुका है, बहुत ही <clears throat> पाँच मिनट में हो गया। देखिए मैंने जैसे आपको बताया, तो ये पूरा AC का वायरिंग हो चुका है। इसमें आपको कुछ भी नहीं पता चला तो मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। और मेरी इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक और SCRIBE करना मत भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।